आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार प्राइम टीवी पर बात करते हुए कहा कि मैं मुख्यमंतरी योग्याद इतिनाद के खिलाफ चुनाव लड़ने जा रहा हूँ और इसकी पूरी तयारी भी कर ली गई है अगर मुख्यमंतरी मुझे जेल में भी डाल देते हैं तो मैं वहां से चुनाव लड़ूंगा और अगर मेरी हत्या करवा दी जाती है तो मेरा पलिवार मेरा संगठन चुनाव लड़ेगा हो जाएगी तो क्या मुद्द है किन मुद्द पर जा रहे हैं देखे मैं यह समझता हूं कि उत्तर प्रदेश में आज जो बरबादी हुई है उसके लिए अगर कोई वेक्ति जिम्मेदार है तो वह योगिया जिसका नाव कुकि सता कि चाबी उनके पास थी वो चाते तो परिवस्तन कर सकते थे वो चाते तो पोरोनवा कालम सब्सक्राब ऑर और चिये तो यह नहीं पता कि उनके चुन आदमी जो है बदल जाएगा और उनके दफ्तर में कौन आदमी जो है हैWhat उनके दफ्तर का मुख्य संचालक बन जाएगा कौन ओपरेट करेगा जिनको ये भी नहीं पता वो अगर इस तरह की बाते करते हैं तो वो जनता को बहकाने काम कर रहे हैं जिनको पूरी फोज जो है उत्तर प्रदेश में उतारनी पड़े तो इसका मलब उन्होंने काम नहीं क अभी आप बोल रहे थे कि अख्लेश शादो आपके बड़े भाई जैसे हैं अख्लेश शादो के बारे में नहीं कुछ होगा लेकिन आपने यह भी कहा कि बसपास सुप्रेमों का भी आप संभाद बहुत करते हैं तो अगर वह मुख्यमंत्री वाला कुछ चहरा बनती है य हम यह मानें कि आप हो सकते हैं यह हमारा गटबंदन तय करें लेकिन हम विश्वाज के साथ कहते हैं कि हमने काम किया है पास साल में और हमारी मैनस से जब हम अपने मुद्दों को मैनिफेस्टों को लेके डोर-टो-डोर कंपैनिंग करेंगे हमारे कारे करता क्योंकि अगर ये बीजेपी डूर टूर केंपेंग कर रही है डिजिटली मामला आजकल चल रहा है क्यों कि चुनावायग ने भी कहा कि फिजिकल बहुत ज़्यादा नहीं होगा सब कुछ डिजिटल करिए आप लोग तो डिजिटल भी इतना स्ट्रॉंग अभी नहीं है किसे इस लडाई को लड़ेंगे भी कह रहे हैं कि अगर आपका कैमरा मेरे पास नहीं है आपका माइक मेरे पास तो डिजिटल हम लोग स्ट्रॉंग नहीं है आप पता कराईए जितनी दाकत बीजेपी के पास है हाँ उनके पास पैसे हैं जो इसी जनता की जेब से चुराएं लूटें हडपें धोका दे देके जनता को जो ब्रस्टाचार करकरके अपनी जेबे भरी जब जाँच होगी न शब निकल जाएगा और जनता कि अभी तीन दिन पहले ट्विटर पे मुख्यमंतर जी के लोग ट्रेंट करा रहे थे और हम से चार गुना ट्विट पे पीछे थे अभी तो शुरू हुआ है अंदोलन आप देखते जाए ना हम पे सर कम है ना हम पे लोग कम है ना हमारे जो संकल्फ कम जो रहे उत्तर वरतन होगा और उसके लिए हम लोग तयार हैं अब आप आगया आगया देखिए होता है कि अपने बास से पीछे नहीं हटूँगा मुख्यमंतर जो करना करें वो मेरी हत्या भी करा देंगे तो मेरा परिवार इस काम को आगे बढ़ाएगा लेकिन हम उनसे डरेंगे नहीं अगर मुख्यमंतरी मुझे जेल भी विजवाते हैं तो मैं जेल से भी चुनाओ लोड़ूगा क्योंकि उत्तर प्रदेश में जो सिट्या बेहाल हुई है बदाल हुई है उपी गवर्मेंट की वज़े से हुई है मुख्यमंतरी की वज़े से ही हुई है और मैं इन सिट्यो अगली खबर राइबरेली से है जहां भाज़पा के राजसभा सांसद अशोक बाजपई ने सपा के पुरानी पैंचन और तीन सो यूनिट फ्री बिजली दिये जाने को स्वप ने दिखाने जाने का बात कहा है भाजपई ने कहा कि सपा सरकार आही रही रही तो ऐसे वाइदों का क्या मतलब है आजसपा ऐसे वादे कर रही है जब उनकी सरकार थी तब वह क्या कर रहे थे भाजुपा से सपा में शौमिल हुए लोगों पर भी उन्होंने तंज गस्ते हुए कहा कि वह यहां लूट खासोट नहीं कर सके इसलिए छोड़ कर चले गए अपने लोगों से मिलने जुडने का था अपने लोगों से मिलकर वारता करके 2022 का चुनाओ होने जा रहा है तो उस संबन्द में पार्टी के लोगों से सबके साथ बाचीत जा और लोगों से मिलना जुलना कुछ व्यक्तिकत भी लोगों के यहां जाना था वो संपर्क के लिए वो समाजवादी पार्टी की नीतियों से उप करके पार्टी छोड़ करके भाग रहें, वो जानते हैं कि समाजवादी पार्टी का कोई भविश्य नहीं और उपने अपना बड़ा समझ समाजवादी पार्टी पार्टी बरबाद किया, इसलिए वो समाजवादी पार्टी छो कुल उटने का काम करेंगे उनको यह अवसर नहीं मिला तो इसलिए कुंठित हो कि वहीं बादा पुली सदीक्ष्यक ने आज जनपद में आई टी आई परिक्षा के इंद्रों का भ्रमड किया है आपको बताये कि टी टी परिक्षा को लेकर आज परिक्षा केंद्रों में भ्र अगली कबर फिरोजबाद से है जहां पर टेट की दूसरी पाली की परिक्षा दो बज़े से प्रारम हुई जिसमें दो बज़ेत जब अभ्यरती स्कूल के गेट पर पहुचे तो स्कूल के गेट बंद मिले जिसे नाराज अभ्यरतीों ने गेट पर बैठ कर विरूत प्रदर्शन किया मौके पर पहुची पुलिस ने अभ्यरतीों को वहाँ से हटा दिया जिसे नाराज अभ्यरती सड़क पर जौम लगा दिये खबर लखीमपुर खीरी से जहां एक बार फिर पुलिस का घिनोना चेहरा सामने आया है जुसने पुलिस की कारिश्यली पर एक बार फिर से सवाल या निशान खड़ी कर दिये हैं जादी के लखीमपुर खीरी में पुलिस ने चोरी के आरोप में नाबालिक युवक की पिटाई से चौर दिन के बाद युवक की संदिग्द परिसिद्यों में मौत का मामला सामने आया है वही पर जणों ने पुलिस पर आरोप लगा कर सड़क पर शव रखकर जमकर हंगा संजीर सुमन ने कहा कि म्रतक की मा के तरफ से तहरीर मिल गई है जाच की जा रही है सारे पहलूँ पर गहनता से जाच की जॉएकी प्रितक की माता में एक तहरीर दिया वितकी माता और साथ में पाच शे अन्य वक्ति आया बेथाने पे पर जिसमें नोने चाचा पे आरोप लगाया, चाचा और गाउं के अन्य रख्ती पे, नोने ये आरोप लगाया कि 20 तारीक की रात्री 10 बजे के आसपास, इन दोनों लोगों ने पुना हरी के बेटे के साथ मार्पीट की है, रात 20 तारीक की ही रात 11 बजे, उस लड़के को हॉस् इस सभी पहलों पे जाच करने का अमद मनाया है, उनसे उना इस मामले में जो पहले तहरी दी थी चाचा और उनके खिलाब, उसके अलावा भी जो अन्य तहरी देना चाते हैं, उनने एक लिखिट चिकाता पक्ते लिया है, उनसे ले लिया है, उसे उसी मुकदमें जोड़ पहले रहे हैं, और आगे की बीच्चा कर रहे हैं, आगे जो भी तत्य होंगे, जो भी चीज पाई जाएगे, अगर पुलिस वाले दोशी पाई आते हैं, इस निखिला भी सक करवाई की जाएगे। उसके बाई पूँचे पूछे की हाँ तु कहरा था रापको में सोने आओंगा तो मैं आया की उन्हें फोन तु ही जोड़ी किया काया के रिपोर्ट करवाया प्लिस वाले को तो उसके बाद पुलिस ने बुलाया था घर भूही पैस चौकी में बुलाया था उसे, उसके ब करवाय करने के बाद मैर भाही को इतना मार इतना मार बुच लेता, यहां कोई सबूत था, यही इस ने इस फिचोरी किया, बस यही गां कि तजवाजा खुला रगना मैं आओंगा सोने बस इतनी वात हुई थे अगली खबर बैनपूरी से है जहाँ पर परिक्षार्थियों को परिक्षा केंद्र में जानी के अनुमती ना मिलने पर जम कर हंगामा काटा गया है चातर शातराओं कारोप है कि विद्याले में एंट्री नहीं दी जा रही है वही समय रहते विद्याले पहुच गए थे लेकिन उसके बाद भी विद्यार्थियों को प्रवेश नहीं दिया गया वही सी बामले की सुच्टा मिलते ही पोलिस मौके पर पहुची और चातरों को समझाने के बाद जाम को किसी प्रकार से खुलवाया गया है आपको बता दे कि जुनपत में 28 केंद्रों में से तीन पर एक्षा केंद्रों पर जम कर बवाल हुआ अजिए बसक्ता में जिनके पानी आपको निजिए उसके इंदर से बाहर और आ दिया तो इस्टेक्स वाहँ पत्रिकी प्रोप्र दी पाब यूद्थ इन बच्चों को बाहर निगा दिया पेपर नहीं देने दिया इसे 25-30 बच्चों को भार कर दिया जिनके बाद प्रमानित प्रतियां हैं उसके बाद भी पेपर नहीं दे रहे प्रशाशन की यह ताना सही चल लगी है अब कारी आयुक्त के निर्दाशन नसार आगमी विधान सभा के द्रश्टी का चलाई जो रहे विशेश प्रवरतर अभियान में खेतों में अवैद कच्छी शराब बनाने वालों को घरो और आसपास के स्थानों पर दविश की कारेवाई की है वहीं दविश के दोरान लगबग 40 लिटर अवैद कच्छी शराब बरामत की गई उसके साथ ही लगबग 500 किलोग्राम महुआ लहन भी मौके पर नश्ट किया गया पुलिस अधिक्षक राजेश कुमार सिंग के निर्देशन में एरिया डॉमिनेशन कर भारी पुलिस बल वा अर्द सैनिक बल के साथ पैदल मार्च किया गया मौके पर थाना प्रभारी वा अन्याधिकारी बौजूद रहे अगली खबर गोरकपुर से है जहाँ पर पुलिस ने ऐसे गौत असकर गैंग को गरफतार किया है जो पुलिस टीम पर पत्रावा फाइरिंग करने के अलावा आम लोगों को भी निशाना बनाकर दैशत फिलाने का काम करते थे जिसमें पुलिस ने छे गौत असकरों को प्यारवी की गाड़ी पे कुछ पश्करों ने हमला किया भा और कुछ कैस वगारा लूट लिया थे ठोकर भी प्यारवी गाड़ी को मारी थी उस समंद्ध में वरिश्पलिस अदिक्षक मोहदेजवारा ये पस्तस्वरों को विरुद अभियान चलाया गया जिसमें ठाना क चोहान उसका सरगना है इसके अलावा राजू चोहान, मुकेश चोहान, राजपुत्र इब्राहिम, विशाल पुत्र इब्राहिम और रमजान अंसारी इनकी खबर बनायू से है जहां पर फैस गंज बेहटा बनायू में सरसों के खेत में एक अग्यात व्यक्ति का शव बरा सक्या, साथ ही मावले की जॉच परताल फिलाल शुरू कर दी गई है। पुलिस जब मौके पे पहुची तो लोगों से वाता की गई, मोटर साइकल, एक तमंचा और मरता का मुबाइल और रहाना चुका है, उन्होंने गटा कुबूल कर ली है, इसमें बहुत कम समय में इस हत्या जैसे जहन्य पराज का फिलासा फैसमें पैटा पुलिस में किया ह तो इसको उसाब अधर के लिए मेरी की तरफ से कैश वार दस जार रुपे दिये जाएंगे इस पुछी तीम को, और इसमें निस्टिकेशन चलना है, आगे की कारवाई राइबरेली में संदिक्द परिस्तियों में बाग में युवा का शव मिलने से हर कंप बच गया, वही ग्रामीडों ने पुलिस को मामले के जुआनकारी थी सूचना मिलते ही, मौगे पर पहुची पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पोस्ट मौटम के लिए फेज दिया है और आगे की जॉच परताल शुरू कर दी गई है अभी हमें चार बज़ित करीब लोगों ने बताया कि हमारे बाग में एक किलास पड़ी है, महरा जिन से आये, यहां पर देखा, देखा जाके उसके बाद से हमने इस्प्टर सहाब को फून किया, उसमना पूरा पुलिस के साथ आए, यह लोग देखिए से अगली कबर लखनव से है, जहां पर लगातार भीशर ठंड से लोग पूरी तरह से परेशान हो चुके है, ठंड में सबसे बुरा हाल गरीबों का है, गरीबों के सुक दुख साथ रहने वाले और उनकी तकलीफों को समझने वाले बॉलिवो डेक्टर और समासेवी शबाब शबाब हाशिब ने सर्द भरी रात में गरीबों के बीच पहुच का लखनव के केजी म्यो सहेद शोहर के काई इलाकों में जाकर गरीबों को कमल वृत्रित किये, लखनव में हो रही मिशर ठंड पर मायरा फाउंडेशन ट्रस्ट के चेर्मेन शबाब हाशिब ने गरीबो के साथ अपना दर्द बया करती हुए कहा कि इस भयानक सर्दी में सबसे जादा परिशानी गरीबों को उठानी पड़ती है, ऐसे में इनकी मदद करना हम सभी का फर्ज होना चाहिए और समाज के सभी लोगों को इनके मदद के लिए आगे आना चाहिए अगली खबर औरिया से है जहाँ पर बुंदेल खंट एक्स्प्रेस वे में च्वालक के पद पर कारी कर रहे इक अधेड की संदिक्त परिस्सितियों में मौत हो गई उसके साथी द्वारा उसे औरिया के सयुक्त चिकेट साले में भड़ती कराए गया जहाँ पर डॉक्टर चुरू की गई इसके बाद में क्या हुआ क्या नहीं भगवानी मौत उसके हमने कह सकते हैं कि उसलिए अक्सीरियल किया उसलिए मारा यह तो बनाए बताएगी रिपोर्ट वहीं बादा में एक बार फिर मौसम ने मिजाज बजलती हुए देर रात कोहरे ने जन जीवन को अस्तिव्यस्त कर दिया जिले में पिछले तीन दिन पहले चार डिग्री तापमान रिकॉल्ट किया गया था जिसमें भीशा ठंड में ठिटन बढ़ गई थी लोगों ने इस भीशा ठंड से बचने के लिए आग का सहारा लिया मैं लोगों का कहना है कि हर साल की अपिक्च्वा इस बार जादा ठंड पड़ रही है ऑगली कबर बस्ती सहां पर बारिश के दिनों बहुत से लोगों के घरों में पानी बर्चोता है जिस वजह सुने पारेश्वानि का सामना करना पड़ता है बस्ते में आवास्विकास कालोनी में हर साल बारिश की समस्या से सेक्ड़ो लोग जूजते हैं लोगों के घरों में बारिश का पानी भर जाता है, जिस वज़े से मकानों को बारिश की समय उपर शिफ्ट करना पड़ता है, जिसके लिए लोग आवास विकास कॉलोनी के मकान लिफ्टर को बुला कर मकान को लिफ्ट करवाते हैं दो सो जेक लगarna होता है कितना समय लग जाता है करीं करींगें जोना हसाभ से मेकान होता है उसी साबसे मतलब जाते हैं जैसे 1200 तो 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 इसमें 1550 जीड़ दिल्र आघ Chicago कितने लोगों का टीम ओर एक इतने लोगों करिब करीब नारी टीम तो इस तमेच दस बारा लोगों की चल लेए बाकिज़ जब जरूरत पड़ती है तब कहां तक आप लोग कामेक हैं बहुत करते हैं दिल्ली फैजाबाद इनॉटा गाजियाबाद दिहार धार खंड बहुत अब भूज़ जरेदे जगह सारी जगह करीगें जैसे हम मारा मकान रोले लदी से नीचे हो गया है अपका तो हम लोग व्ली से मकान उठाते हैं पूरा बना बनाइए मखा देते हैं कितने मंचीले तक काम मगान आप लोग उपर कर सथें यचे पाँशने अपर गार सकते ह कि इस तरह का रिस्क भी रहता है और दिक्कत नहीं है इसलिए सामने हो रहाता काम वह देखिए हम ने कर वारीया तो फॉलिए कर वारीया कि तो दुझी पानी पर जाता था करमें तो जाए से रहते हैं जाए से ही लें देन को लेकर काफी समय से उनके बीच रंजे चल रही थी वहीं आरूपी के ऊपर इस्तियाक का पैसा बकाया था फिलाल पॉलिस मामला दर्च कर तीन लोगों को हिरासत में ले चुकी है और आगे की कारेवाई जो आरी है मोरते जाके चाकूर लोगों को लग गया से आने में सर्तारी दिया चौकी फे सुचना किये चौकी कैसे पाहित उन पहुचे वो दो फिर लोगों को गिरिबतार कर लिए एक लोग फ़रा रहे दिए करनावलिया गाउं में मरपीट हुई है आज जिसमें एक बेक्ती को जोट लगी है और उसका उपचार कराया जा रहा है इसी दूसकी ख़़रे से बाहर है और प्रकरण को तदकार संज्यान में ले लिया गया है और व्योग पंजिकत कर लिया गया है तीन लोगों को हिरासत और इसी के साथ उत्तरप्रदेश की ख़बरों में फिलाल इतना ही देश-दुनिया की बाकी की तबाम ख़बरों के लिए आप बने रहे हैं प्राइम टीवी के साथ हमिशकार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार